Hello and welcome to hope Tushant Yadav. I hope you are in best of your health and spirit. This is Indian Economy full course. We are on unit number 5, that is capital market, and this is lecture number 3, जहां पर हम समझेंगे आज Debt Market के बारे में। अभी तक हमने बहुत कुछ कवर कर लिया है। क्या कवर कर लिया है भाई? हमने फाइनेंशियल मार्केट से स्टार्ट किया था। फाइनेंशियल मार्केट को दो में डिवाइड किया था, money market and capital market. Money market हमने यूनिट नंबर 2 में पूरा कवर किया। capital market हमने यूनिट नंबर 5 में हम पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने capital market को दो मार्केट में डिवाइड किया, जिसका नाम था इक्विटी मार्केट, जिसको हम शेयर मार्केट भी बोलते हैं, और Debt Market, जहां पर हम बॉन्ड्स या debentures की बात करते हैं। इक्विटी मार्केट को हमने फर्दर दो में डिवाइड किया था, primary market and secondary market. Primary market में हमने तीन चीजें समझी थी, initial public offer, follow on public offer and private placement. I hope कि आपने सब कुछ रिवाइज किया है, कंसोलिडेट किया है, तभी आपको आगे समझ में आएगा। ठीक है, सेकेंडरी मार्केट में हमने स्पॉट एक्सचेंज समझा था। स्पॉट एक्सचेंज का मतलब क्या है कि ऑन the spot हम shares एंड बॉन्ड को एक्सचेंज करना चाहते हैं, तो उसे हम बोल रहे थे स्पॉट एक्सचेंज, जहां पर हमने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बात की थी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बात की थी, निफ्टी 50 इंडेक्स की बात की थी, सेंसेक्स 30 इंडेक्स की बात की थी। निफ्टी क्या है? 50 कंपनीज का इंडेक्स है, सेंसेक्स 30 कंपनीज का इंडेक्स है। ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं और उसमें हमने एक चीज छोड़ दी थी जो थी डेरिवेटिव्स, जो आज हम कवर कर लेंगे। फॉरवर्ड डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, फ्यूचर क्या होते हैं, ऑप्शंस क्या होते हैं, कॉल ऑप्शन क्या होता है, पुट ऑप्शन क्या होता है, ये सब हम पढ़ेंगे। इसी से स्टार्टिंग करेंगे, फिर हम जंप करेंगे Debt Market में, जहां पर हम टाइप्स ऑफ बॉन्ड समझेंगे, जहां पर फिक्स्ड इंटरेस्ट बॉन्ड्स क्या होते हैं, फ्लोटिंग इंटरेस्ट बॉन्ड क्या होते हैं, जीरो कूपन बॉन्ड्स क्या होते हैं, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड क्या होते हैं, ये समझेंगे। और फिर हम समझेंगे कि बॉन्ड का प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट में क्या खेल होता है, बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट क्या है, बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से क्यों इकोनॉमी में क्या इकोनॉमी में क्या इंपैक्ट पड़ता है, जब यूएस का फेडरल रिजर्व जब अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है तो इंडिया की इकोनॉमी में कैसे इंपैक्ट पड़ता है, सारे डॉट्स को हम कनेक्ट करके, इंटरकनेक्ट करके, को रिलेट करके पूरी चीज को कॉम्प्रहेंसिव वे में समझने की कोशिश करेंगे। स्वाहा। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम करने वाले हैं। Are you ready? Okay, let's start with derivatives. Derivatives के बारे में हम समझते हैं। पहले आप लिख लीजिए डेरिवेटिव्स होते क्या हैं। Derivatives is a financial security which with a value that is reliant upon or derived from, that is reliant upon or derived from an underlying asset or a group of asset, उसको हम डेरिवेटिव्स कहते हैं। तो सर ये भी तो फाइनेंशियल सिक्योरिटीज है, आपने समझाया था कि डेट एंड shares जो होते हैं वो फाइनेंशियल सिक्योरिटीज होते हैं, याद है, समझाया था ये चीज। तो डेरिवेटिव भी एक टाइप का फाइनेंशियल सिक्योरिटी है। अब इसके बारे में हम समझते हैं, फिर इस डेफिनेशन पे आएंगे तो आपको पूरा समझ में आएगा, क्योंकि अभी हवा में बातें हो जाएंगी, कुछ समझ में नहीं आएगा। चलिए मैं आपको समझाता हूं। मेरे पास कई कंपनी के shares हैं, हो सकता है इन्फोसिस के भी shares हों, किंगफिशर के हों, सत्यम के हों, बहुत कंपनीज के मेरे पास shares हैं और साथ में बॉन्ड्स भी हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड्स भी हैं, तो मेरे पास कई बॉन्ड भी हैं। चलिए भाई, अब हो सकता है एक मेथड तो ये है कि मुझे इन सबको अगर बेचना है मार्केट में जाकर तो मैं एक बक्सा लूं, जैसे कि ये बक्सा मैंने लिया है, उस बक्से में सब shares डाल दूं, बॉन्ड्स डाल दूं और बक्सा बंद करके मार्केट में ले जाऊं और सबसे पूछूं कि कौन ये खरीदना चाहता है, इसमें इतने shares हैं, इतने बॉन्ड्स हैं, इस कंपनी के बॉन्ड्स हैं, इस कंपनी के shares हैं, ऐसा करके मैं बेचना शुरुआत कर सकता हूं। लेकिन ये थोड़ा सा हैवी ड्राइवर वाला काम हो जाएगा, ये कतई हैवी ड्राइवर हो जाएगा। तो मैं सोच रहा हूं कि मैं क्या करूं, एक ऐसा पेपर लेता हूं जिस पेपर का नाम मैंने बोला कि डेरिवेटिव होगा। उस पेपर का जो नाम है डेरिवेटिव्स, उस पेपर में होगा क्या, मैं उस पेपर में लिख के ले जाऊंगा कि मेरे पास इस कंपनी के इतने shares हैं, इस कंपनी के इतने बॉन्ड हैं, ये shares हैं, ये बॉन्ड्स हैं, ऐसा मैं पूरा लिख कर ले जाऊंगा। और वो पेपर केवल मैं लेके जाऊंगा और मार्केट में लोगों से कहूंगा कि देखो मेरे घर पे ये सब चीजें रखी हुई हैं, इस पेपर में लिखा हुआ है, ये लीगल डॉक्यूमेंट है, इसकी वैलिडिटी है, आप इस पेपर को देखो और अगर खरीदना चाहते हो तो बोलो, मैं घर से लाकर पूरा दे दूंगा। तो ये कितना आसान हो गया काम, आसान हो गया नहीं काम हो गया। मैं सब कुछ पूरा लेकर नहीं घूम रहा हूं, मैं केवल एक पेपर लेकर घूम रहा हूं। इस पेपर को हमने बोला डेरिवेटिव। ऐसा क्यों बोला हमने? क्योंकि ये डेरिवेटिव जो है ये एक फाइनेंशियल सिक्योरिटीज है। ये पेपर क्या हुआ, जैसे बॉन्ड का पेपर था, शेयर का पेपर था, वो भी फाइनेंशियल सिक्योरिटीज थे, तो ये भी एक तरह का फाइनेंशियल सिक्योरिटीज है। लेकिन इस फाइनेंशियल सिक्योरिटीज की जो वैल्यू है वो कैसे डिटरमाइन हो रही है, वो कैसे डिटरमाइन हो रही है, इसकी जो वैल्यू है वो डिराइव्ड हो रही है कि घर में मैंने कितने shares और बॉन्ड्स उस बक्से में लेकर रखे हैं। सो दिस पेपर की जो वैल्यू है ये डिराइव्ड हो रही है अंडरलाइंग असेट से। अंडरलाइंग असेट मतलब आपने इसके पीछे क्या असेट रखे हुए हैं उसे हम बोल रहे हैं अंडरलाइंग असेट। वो shares हो सकते हैं, बॉन्ड हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कमोडिटी भी हो सकता है। तो उस डेरिवेटिव के पेपर को हमने बोला, उस फाइनेंशियल सिक्योरिटीज को हमने बोला बेसिकली डेरिवेटिव्स। बिकॉज अब आप फॉर्मूला देखो, डेफिनेशन देखो, a derivative is a financial securities with a value that is reliant upon or derived from an underlying asset or a group of asset. एक असेट भी हो सकता है, ग्रुप ऑफ असेट भी हो सकता है, स्टॉक हो सकता है, स्टॉक मतलब shares हो सकता है, बॉन्ड्स हो सकते हैं, कमोडिटीज हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। उस पेपर को बोलेंगे हम डेरिवेटिव क्योंकि उसने अपनी वैल्यू किसी और चीज से डेरिवेट की है। ये आप समझे, इतना आप समझ में आया। अग-, अगर मैं आपको और एग्जांपल दूं एक, चलो एक एग्जांपल और देता हूं। ये फार्मर है, फार्मर भाई साहब हैं, ये फार्मर के पास लेट से 100 केजी जो है पोटैटो है, समझना इस चीज को, 100 केजी, केजी जो है पोटैटो है। या तो ये काम ये कर सकता है, अपनी ट्रॉली में भरकर 100 केजी पोटैटो हर एक दुकानदार के पास ले जाए कि भैया इतना भाव लगा लो तो मैं बेच दूंगा, इतना भाव लगा लो तो मैं बेच दूंगा। तो वो अगर 100 केजी पोटैटो लेके हर जगह घूमेगा तो हो सकता है उसका पोटैटो सड़ भी जाए, खराब भी हो जाए और ट्रांसपोर्टेशन का बहुत कॉस्ट आएगा उसमें, समझे इस चीज को। तो वो जाकर कोई अगर थोड़ा सा कम भी देगा, उसका एक्सप्लॉइटेशन भी करेगा, तो फार्मर सोचेगा चलो बेच देता हूं, नहीं तो इतना लेने में मेरा तेल बर्बाद हो जाएगा। ऐसा हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। एक फार्मर क्या कर सकता है, इसी 100 केजी, केजी पोटैटो को वेयर हाउस में चला जाए, वेयर हाउस में जाकर वेयर हाउस में अपना 100 केजी पोटैटो जो है वो जमा कर दे और एक पेपर जिसमें लिखा होगा कि फार्मर ने 100 केजी पोटैटो इस वेयर हाउस में जमा की हैं, तो उसको एक वेयर हाउस रिसीट दे दी जाएगी, वेयर हाउस रिसीट मिल जाएगी उसको, ठीक है। वो रिसीट लेकर जाए और फिर मार्केट में जाए और बार्गेनिंग करना शुरू करे कि भाई मेरा देखो वेयर हाउस में इतना केजी पोटैटो रखा है और आप बताओ कितना इसका दाम दोगे। तो ये सही तरीका है, इससे फार्मर को ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बियर नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन ये जो रिसीट है इसकी वैल्यू कहां से डिटरमाइंड हो रही है? इस रिसीट की वैल्यू क्या है कि गोदाम में 100 केजी पोटैटो रखा हुआ है, यानी this financial instrument जो है, ये फाइनेंशियल सिक्योरिटीज जो ये पेपर है डेरिवेटिव, इसकी वैल्यू डिटरमाइंड हो रही है कि पीछे कमोडिटी जो रखी है, कमोडिटी कितनी की रखी है, 100 केजी पोटैटो की कमोडिटी रखी है। तो इसको क्या बोलेंगे हम? डेरिवेटिव्स। आई बात समझ में? डेरिवेटिव्स क्या है समझ में आई बात या नहीं आई? आ गई, ठीक है, ऑल गुड, ओके। सो ये लिख भी लीजिए आप कि डेरिवेटिव्स क्या हैं। Financial securities with a value that is reliant upon or derived from an underlying asset or a group of asset. एक असेट भी हो सकता है, केवल पोटैटो भी हो सकता है, या उसमें shares भी हों, बॉन्ड्स भी हों, कमोडिटीज भी हों, सब कुछ हो सकता है, ग्रुप ऑफ असेट भी हो सकते हैं। I hope कि अब आपको ये डेरिवेटिव का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो डेरिवेटिव का ये कॉन्सेप्ट है, तो तीन तरीके के डेरिवेटिव्स होते हैं, forward derivatives, future derivatives and option derivatives. तो थ्री टाइप्स के डेरिवेटिव्स होते हैं। हम समझने की कोशिश करते हैं कि फॉरवर्ड, फ्यूचर और ऑप्शन डेरिवेटिव्स होते क्या हैं। चलिए भाई, forward, future and option derivative समझते हैं। मान लीजिए ये ए है और ये बी है, इसकी मूछें भी हैं, ए है और बी है। ए को ए स्टील बेचता है और बी हो सकता है कुछ ऑटोमोबाइल बनाता है, मान लो अभी मानने में क्या जा रहा है, कार वार बनाता है। तो ए ने बी से, बी ने ए को बोला कि मुझको स्टील की रिक्वायरमेंट है, लेट से अभी मार्च चल रहा है, मान लो अभी मार्च चल रहा है और उसको रिक्वायरमेंट है लेट से अगस्त में, ठीक है। तो वो बी ने ए से कहा कि मुझे स्टील की रिक्वायरमेंट है अगस्त में, तो ऐसा करते हैं चलो एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं, एक पेपर में लिख लेते हैं कि मुझे क्या चाहिए, मुझे लेट से 100 टन जो है स्टील चाहिए और अभी हो सकता है प्राइस चलो चल रहा हो कि एक टन का प्राइस है 10,000, तो मैं एक टन का प्राइस चलो अभी आपका ग्यारह हजार रुपए देने के लिए तैयार हूं, क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में अगस्त तक उसके प्राइस बढ़ने की संभावना हो। तो मैं क्या करता हूं, आपको इलेवन थाउजेंड रुपीज दूंगा, आप मुझे 100 टन स्टील दे दो और इस तारीख को अगस्त में आप एक फिक्स तारीख रख लेते हैं, 26 अगस्त रख लेते हैं, उसमें आप आकर अपने स्टील की डिलीवरी कर देना और पूरा पैसा लेकर जाना। तो ये क्या हुआ भाई, आपने फ्यूचर में क्या किया, एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया। बेसिकली आपने क्या किया कि इतने टन स्टील चाहिए, इतने, अ, के, इतने रुपए पर टन के हिसाब से मुझे चाहिए और इतनी तारीख को आप दे दीजिएगा। तो अगर ऐसा है तो इसको बोलते हैं फॉरवर्ड क्या बोलते हैं? फॉरवर्ड। तो भाई फॉरवर्ड क्या है, समझो इस चीज को। Forward contract is a customise contract between two entities where settlement takes place on a specific date in a future at today's pre-agreed price। तो आज का जो एग्रीड प्राइस है, हम दोनों ने आज एग्री किया है कि हम दोनों क्या करेंगे, दस ग्यारह हजार रुपए पर टन के हिसाब से मैं आपसे हंड्रेड टन स्टील खरीद लूंगा और इस डेट को आप डिलीवरी कर देना, ट्वेंटी सिक्स अगस्त को आप डिलीवरी कर देना। तो हमने प्री डिटरमाइंड डेट पर एक क्या किया हमने कि भाई हम इस तारीख को हम ये जो है कॉन्ट्रैक्ट जो है कर लेंगे। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को बोला गया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। इतना समझ में आया आपको? ये समझ में आया कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? ये समझ में आया। ये डेरिवेटिव क्यों है कि इसकी वैल्यू कहां से आ रही है? हंड्रेड टन स्टील से इसकी वैल्यू जो है वो डेरिवेट हो रही है। अंडरलाइंग एसेट क्या है यहां पर? स्टील है अंडरलाइंग एसेट। इतना समझ में आया आपको? ठीक है। अगर इस फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को मैं लीगली बाइंडिंग कर दूं, लीगली बाइंडिंग कर दूं, तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में अभी तक हो सकता था कि अगर आपने स्टील नहीं दिया या आप स्टील लेकर आ गए और आप, मैंने आपको मना कर दिया कि नहीं नहीं भैया मैं अभी ग्यारह हजार रुपए पर टन के हिसाब से स्टील नहीं खरीद सकता क्योंकि मार्केट में मुझे नौ हजार टन के हिसाब से मिल रहा है। हो सकता है ना, प्राइस का फ्लक्चुएशन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो हो सकता है नौ हजार टन के हिसाब से स्टील मिल रहा हो तो मैं उसको कहूं कि नाइन थाउजेंड टन के हिसाब से जो स्टील मिल रहा है मैं वो खरीदूंगा, आपका जो मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था वो मैं नहीं खरीदूंगा, क्योंकि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं वो लीगली बाइंडिंग नहीं होते हैं। तो इनको लीगली बाइंडिंग करना पड़ेगा। अगर हम इनको लीगली बाइंडिंग करते हैं तो हम उनको बोलते हैं future contract. बस इतना ही अंतर है भाई, future contract. तो फ्यूचर और फॉरवर्ड में क्या अंतर है? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट और future contract में केवल लीगली बाइंडिंग का अंतर है। और ऐसा हम ये सब कर क्यों रहे हैं? देखो इसका रीजन क्या है, इससे हमें क्या मिलेगा? Security about pricing of the product and quantity, कि हमें इस क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी चाहिए स्टील की, इस प्राइस पे चाहिए, तो भैया हमें सिक्योरिटीज हो गई कि अगर प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ गया तो भी हम ग्यारह हजार ही देंगे, लेकिन बहुत कम हो गया तो भी हम ग्यारह हजार देंगे। तो सेलर को भी कम से कम एक आश्वासन रहेगा, एक कॉन्फिडेंस रहेगा कि मेरा इतना स्टील बिकने वाला है। तो security is about pricing of the product and quantity also, so and security about the supply की सप्लाई होगी ही होगी, एंड एक फिक्सिंग ऑफ प्राइस की उसी प्राइस पर होगी जो हमने फिक्स किया है, उसी डेट पर होगी जिसमें हमने फिक्स किया है। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं, लिख लीजिए, is a customise contract between two entities. ये मैं टेलीग्राम चैनल पर भी अपलोड कर दूंगा, टेंशन मत लेना, लिख लो, लेकिन फिर भी लिख लो, मैं डाल भी दूंगा। Customise contract between two entities where settlements take place on a specific date, किसी एक स्पेसिफिक डेट पर होगी, जो फ्यूचर में वो डेट होगी वहां पर हम करेंगे, and at today's pre agreed price, जिस प्राइस पे आज हमने एग्री किया है उस प्राइस पर हम करेंगे। इतना आप समझ गए, यहां तक ठीक है।
future contracts क्या होते हैं? A future contract is a legally binding agreement between two parties to buy or sell an asset at a certain time in the future at a certain price. तो एक फ्यूचर के सर्टेन पॉइंट पर, एक सर्टेन प्राइस पर हम या तो उस चीज को बाय करेंगे या सेल करेंगे, जो भी असेट हमने कॉन्ट्रैक्ट में लिया है। And that will be a legally binding, वो लीगली बाइंडिंग होगा, ठीक है। तो future contracts are nothing but a special type of forward contracts. अरे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट तो आपने लीगली बाइंडिंग बना दिया, तो future contracts जो हुए वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स का एक टाइप ही तो हुआ, स्पेशल टाइप तो हुआ। So future contracts are the special type of forward contracts, ऐसा होता है, ठीक है, क्योंकि ये लीगली बाइंडिंग होते हैं। और इसमें क्या होता है भाई, standardised item in a future contracts are quantity of the underlying, कि कितनी क्वांटिटी सप्लाई करनी है, इस क्वालिटी भी सही होनी चाहिए, तो क्वालिटी क्या है अंडरलाइंग की, वो भी सही होनी चाहिए। Date and month of delivery, price quotation जो आपने आज प्राइस एग्रीड किया है उसी पर बाय एंड सेल करेंगे, and location of the settlement की इस जगह पर इतनी डेट को इतने बजे ये कॉन्ट्रैक्ट होगा, मतलब यहां पर ये चीजें जो आएंगी बाय एंड सेल हो जाएंगी। इसे हम बोला future contracts. तो forward contracts and future contracts में केवल एक चीज का अंतर है, future contract भी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, पर एक स्पेशल टाइप के फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं क्योंकि वो लीगली बाइंडिंग होते हैं। तो अब बचा option contract क्या होते हैं, ये तो और इजी है भाई, चलो option contract समझ लेते हैं। ऑप्शन, अब आपके पास ऑप्शन होना चाहिए यहां पर। अच्छा, इसमें जो future contract हमने किया कोई भी डिफॉल्ट नहीं कर सकता, क्योंकि future contract में अगर कोई भी डिफॉल्ट किया लीगली बाइंडिंग है, आपको घसीट कर कोर्ट में ले जाएगा कि मेरा सामान नहीं खरीद रहा है, इससे मेरा सामान खरीदवाइए, तो आपको जबरदस्ती वो सामान खरीदना पड़ेगा। अब इससे आप बचना भी चाह रहे होंगे, हो सकता है आगे चलकर मार्केट में प्राइस कम हो जाते तो आप उस चीज को नहीं खरीदना चाहते क्योंकि आपको घाटा हो रहा है। तो एक option contract नाम का चीज बनाया गया। अब समझते हैं इसमें दो होते हैं ऑप्शन में, कॉल ऑप्शन होता है और पुट ऑप्शन होता है। कॉल ऑप्शन समझते हैं, पुट ऑप्शन आप तुरंत समझ जाएंगे। कॉल ऑप्शन में क्या होता है, कॉल ऑप्शन में लेट से ये बायर है जिसको स्टील की जरूरत है, ये ऑटोमोबाइल महिंद्रा मान लो, ऑटोमोबाइल के लिए इसको स्टील की जरूरत है। अब बायर क्या करेगा, सेलर से बोलेगा, सेलर किसका, स्टील का, लेट से steel authority of India limited से बात हो रही है अभी, ठीक है। तो बायर सेलर से बोलेगा कि मुझे लेट से थाउजेंड केजी स्टील चाहिए, अभी जो प्राइस चल रहा है मार्केट में वो है टेन थाउजेंड रुपीज है, मार्केट में जो स्टील का प्राइस चल रहा है वो टेन थाउजेंड रुपीज पर केजी है, मैं आपको ten thousand five hundred rupees पर केजी दूंगा, ठीक है, और अगले तीन मंथ में आपको डिलीवरी करनी है, तो तीन मंथ बाद आपको ये चीज डिलीवरी करनी है इस डेट पर, ठीक है। ऐसा कॉन्ट्रैक्ट साइन हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो ये तो क्या डिफरेंस हुआ उस चीज में इस चीज में, इस ऑप्शन का समझते हैं। तो बायर क्या कर सकता है, सेलर को ये कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकता है कि भाई मुझे आपसे इतनी केजी स्टील खरीदनी है, मार्केट में अभी कम प्राइस चल रहा है, मैं आपको ज्यादा प्राइस ऑफर कर रहा हूं दस हजार पांच सौ, आप तीन मंथ के बाद मुझे इस जगह पर यहां पर इतने टाइम पर आप ये चीज जो है डिलीवर कर दीजिएगा।
तो दोनों का फायदा क्या है? फायदा यह है कि बायर को ये नहीं लग रहा है कि आगे चल के प्राइस और ज्यादा बढ़ जाएंगे, हो सकता है ग्यारह हजार पर केजी हो जाए, तो मैं चाहता हूं कि अभी दस हजार पांच सौ में हो जाए तो मैं भी सेफ साइड खेलना चाह रहा हूं। सेलर क्या सोच रहा है? सेलर ये सोच रहा है कि हो सकता है फ्यूचर में प्राइस और घट जाए, ये दस हजार, दस हजार पांच सौ रुपए मुझे ऑफर कर रहा है पर केजी के हिसाब से, तो ये बहुत अच्छी डील है, चलो ले लेते हैं। तो हो सकता है दोनों किसी एक प्राइस पर वो जो है, दोनों, दोनों को ठीक लगे वो प्राइस और दोनों एग्रीड हो जाए, ठीक है भाई। लेकिन ये अगर लीगली बाइंडिंग हो गया तो ये क्या हो जाएगा? फ्यूचर ऑप्शन हो जाएगा, हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? अगर लीगली बाइंडिंग नहीं है तो क्या हो जाएगा? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको ऑप्शन बनाना है तो इसमें एक लाइन बायर ने और ऐड की। बायर ने एक लाइन जो ऐड की उस लाइन को समझो। बायर ने एक लाइन जो ऐड की वो लाइन क्या थी? वो लाइन ये है कि मैं आपसे तीन महीने बाद लूंगा, लेकिन मैं आपको कुछ जो है, लेकिन मैं आपको कुछ जो है प्रीमियम के रूप में पैसा पे कर देता हूं, अभी प्रीमियम के रूप में कुछ पैसा पे कर देता हूं। लेट से प्रीमियम के रूप में उसने एक्स अमाउंट जो है पे कर दिया और उसने बायर ने अश्योरिटी दिलाई सेलर को कि अगर मैं आपको तीन महीने बाद वो चीज खरीदने से मना कर दूं तो आप प्रीमियम रख लेना और भैया कोई कोर्ट वोर्ट का झगड़ा मत करना, ठीक है। तो बायर ने क्या कहा कि यार मैं तीन महीने बाद लेने के लिए तैयार हूं, लेकिन अभी से मैं कुछ एक्स अमाउंट आपको दे के जा रहा हूं, ठीक है, ये एक्स अमाउंट आप रख लो, और अगर मैंने नहीं लिया तो आप एक्स अमाउंट आपका हो गया, अगर मैंने लिया तो जितना बचा वाई अमाउंट वो मैं आपको पे कर दूंगा और आप जो है डिलीवरी कर देना। इससे फायदा क्या है? बायर को फायदा क्या है? बायर को यह फायदा है कि अगर कल के दिन प्राइस और घट गए तो बायर क्या कहेगा कि प्रीमियम छोड़ देगा अपना और अपना जो है मार्केट से जाकर खरीद लेगा, हो सकता है नाइन थाउजेंड रुपीज का हो जाए तो मार्केट से जाकर वहां से खरीद लेगा स्टील। लेकिन सेलर को क्या फायदा है ये डील में? सेलर को यह फायदा है कि अगर ऐसा हुआ तो कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा, एक्स अमाउंट तो मिल ही जाएगा प्रीमियम के रूप में, क्योंकि वो वापस नहीं करना है। This is called option contract. Option contract में क्या होगा? आपके पास ऑप्शन होगा। क्या ऑप्शन होगा? कि आपको लेना है कि नहीं लेना है। जो कॉल करेगा, अब इसमें बायर ने कॉल किया तो इसमें हम बोलेंगे कॉल ऑप्शन। कॉल ऑप्शन में क्या होता है? बायर कॉल करता है सेलर को, तो कॉल ऑप्शन। कॉल ऑप्शन में क्या होगा? बायर एक प्रीमियम पे करेगा सेलर को और सेलर को कहेगा कि अगर मैं नहीं लूं तो ये प्रीमियम आपका, और ले लूं तो बाकी पेमेंट करके मैं आपसे स्टील की डिलीवरी ले लूंगा, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। इसे हमने बोला कॉल ऑप्शन। अब जस्ट उल्टा सोचो कि सेलर जाए बायर के पास, सेलर गया बायर के पास और सेलर ने बोला कि मैं आपको टेन थाउजेंड केजी जो स्टील है वो बेचना चाहता हूं, इस प्राइस पर बेचना चाहता हूं, इतने महीने बाद मैं आपको ये दे दूंगा, ठीक है, आप प्लीज मुझसे ये चीज खरीद लीजिए। तो हो सकता है दोनों ने अपना अपना फायदा सोचा, जैसे मैंने सेम चीज वहां पर बताई, दोनों ने अपना अपना फायदा सोचा और सेलर ने कहा कि मैं ये एक्स प्रीमियम आपको पे करता हूं, एक्स प्रीमियम आपको ये पे करता हूं कि मैं चीजों की डिलीवरी करूंगा ही करूंगा, और अगर डिलीवरी नहीं की तो ये एक्स अमाउंट जो प्रीमियम का है वो आपका है बायर।
सेम चीज। तो इसको हमने बोला पुट ऑप्शन। तो ऑप्शन में क्या हो रहा है, आपके पास एक ऑप्शन है कि आप उस टाइम पीरियड के बाद उस टाइम पर आप खरीदना चाहते हो कि नहीं खरीदना चाहते हो। नहीं खरीदना चाहते हो तो आपका प्रीमियम चला जाएगा बस, और उससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। तो ये तो अच्छी चीज है। future contract में तो आप लीगली बाइंडिंग थे कि आपको खरीदना ही खरीदना है, नहीं खरीदे तो कैसे नहीं खरीदोगे, कोर्ट ले जाऊंगा, खरीदवा के मानूंगा। यहां पर ऑप्शन है। अगर बायर ने कॉल ऑप्शन क्यों है, क्योंकि बायर ने अगर कहा है तो कॉल ऑप्शन होगा। सेलर अगर कॉल करेगा बायर को कि हेलो आप मेरा खरीद लो, तो उसको हम बोलेंगे पुट ऑप्शन, सामान पुट कर रहा है ऐसे। तो कॉल ऑप्शन में बायर करेगा कॉल सेलर को, सेलर करेगा कॉल बायर को, जब होगा पुट ऑप्शन। I hope कि आपको ये दोनों चीज समझ में आई। तो कॉल ऑप्शन में क्या होगा, कॉल ऑप्शन में right to refuse to buyer, तो बायर जो है वो रिफ्यूज कर सकता है। तो राइट टू रिफ्यूज किसके पास है, बायर के पास है, क्योंकि उसने प्रीमियम पे किया है। प्रीमियम आप रख सकते हो, लेकिन रिफ्यूज करने का राइट तो बायर के पास होगा कॉल ऑप्शन में। और ये ट्रेडेबल है कि इसको आप जाकर ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। And premium amount from buyer to seller, ठीक है, ये तो आप समझ ही गए। प्रीमियम अमाउंट कौन देगा, बायर सेलर को प्रीमियम अमाउंट देगा और राइट टू रिफ्यूज अपने पास रखेगा। पुट ऑप्शन में क्या होगा, जस्ट उल्टा, सेलर को राइट टू रिफ्यूज होगा और सेलर प्रीमियम पे करेगा बायर को, ताकि अगर मैं रिफ्यूज कर दूं आपको तो ये प्रीमियम आपका है, ठीक है। और ये भी ट्रेडेबल इन नेचर है, इसको भी रीट्रेड किया जा सकता है, ठीक है। ट्रेडेबल मतलब होता है कि जैसे आप shares का रीट्रेड करते हो, ट्रेडेबल होते हैं ना, कुछ इंस्ट्रूमेंट ट्रेडेबल होते हैं, बॉन्ड का आप ट्रेड करते हो, तो वही चीज है, ये इनका भी आप ट्रेड कर सकते हो, एक से दूसरे इंसान को दे सकते हो, ठीक है। ये बात आप समझ गए। तो आपको मैंने यहां पर तीन डेरिवेटिव समझाए, forward contracts, future contracts and option contracts. Forward contracts वो कॉन्ट्रैक्ट्स जो लीगली बाइंडिंग नहीं होंगे, फ्यूचर डेट पर जो आज हमने प्राइस डिसाइड किया है उस पर हम बाय एंड सेल कर लेंगे, ठीक है। फ्यूचर ऑप्शंस क्या होते हैं, उसमें क्या होता है कि लीगली बाइंडिंग हो जाता है, एक तरह के फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स ही होते हैं लेकिन वो लीगली बाइंडिंग होते हैं। ऑप्शन में क्या होता है, इसमें आपके पास ऑप्शन होता है कि आप खरीदना चाहते हो कि नहीं खरीदना चाहते हो, लेकिन जिसने किया है कॉल उसके हिसाब से, अगर बायर ने किया है कॉल तो कॉल ऑप्शन, अगर सेलर ने किया है कॉल तो पुट ऑप्शन। अगर जो भी कॉल करेगा वो प्रीमियम पे करेगा सामने वाले को, और सामने वाले को रिफ्यूज करने का राइट भी उसी के पास होगा। तो अगर मैंने आपको प्रीमियम पे किया है तो मेरे पास राइट है, मैं आपसे कह सकता हूं कि मुझे प्रीमियम नहीं चाहिए, रख लो, लेकिन मैं सामान नहीं खरीदने वाला, ठीक है। ये तीन टाइप के डेरिवेटिव्स होते हैं। I hope कि आपको समझ में आए। इन्हें डेरिवेटिव्स क्यों कहते हैं, क्योंकि ये अपना जो वैल्यू है वो कहां से डिराइव कर रहे हैं, अंडरलाइंग असेट से वो अपनी वैल्यू डिराइव्ड कर रहे हैं। I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। तो अब आगे बढ़ते हैं, अब चलते हैं Debt Market की तरफ। भाई आपने मार्केट से पैसा बोरो करने के दो तरीके सीखे थे, shares इशू कर सकते हैं आप और बॉन्ड इशू कर सकते हैं या डेट इशू कर सकते हैं, ठीक है। और जिस मार्केट पे हमने डेट की बात की थी उस मार्केट को हमने बोला था Debt Market. यहां तक आपकी चीजें क्लियर है। डेट का पेपर कैसा होता है, बॉन्ड का पेपर, उसमें क्या लिखा होता है, उसमें लिखा रहता है कि बॉन्ड का प्राइस कितने का है, इसे हम बोलते हैं हंड्रेड रुपीज का बॉन्ड का प्राइस है, ठीक है। यह है बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट, लेट से एट परसेंट है, और यह है बॉन्ड का टाइम पीरियड।
कितना है? एक ईयर। और यहाँ पर साइन होते हैं, जिसने भी किया इशू, गवर्नमेंट ने साइन किया तो सेक्रेटरी साहब का साइन होगा यहाँ पर, कंपनी ने भी किया है तो कंपनी वाले भी साइन करके आपको देंगे। यानी एक ये बॉन्ड का पेपर होता है, जिस बॉन्ड के पेपर में बॉन्ड प्राइस मेंशन होता है, बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट मेंशन होता है, बॉन्ड का टाइम पीरियड मेंशन होता है। अब बॉन्ड के कितने टाइप्स हो सकते हैं ये समझते हैं। एक होता है फिक्स्ड इंटरेस्ट बॉन्ड, नाम से ही समझ में आ रहा है। फिक्स्ड इंटरेस्ट बॉन्ड क्या होगा भाई? ऐसा बॉन्ड जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट वो फिक्स है, ऐसे बॉन्ड को हम बोलेंगे फिक्स्ड इंटरेस्ट बॉन्ड। अब बॉन्ड के टाइप हैं, अब आप सुन लो कितने आसान है। फिक्स इंटरेस्ट बॉन्ड क्या है भाई? जिस बॉन्ड का ये इंटरेस्ट रेट जो है वो एकदम फिक्स है। और दूसरा हो सकता है floating interest bond, floating interest bond. Floating interest bond क्या होगा? उसका जो इंटरेस्ट रेट होगा वो फ्लोटिंग होगा। हो सकता है वो, अब आपको रेपो रेट याद है तो हो सकता है बॉन्ड का जो इंटरेस्ट रेट हो वो रेपो रेट प्लस 2% हो। यहां पर अगर मैं लिख दूं रेपो रेट प्लस 2%, तो रेपो रेट जैसे चेंज होगा इस बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट भी चेंज हो जाएगा। तो ये कैसे बॉन्ड हुए? Floating interest rate bond. समझे या नहीं भाई? इस बॉन्ड का मैंने इंटरेस्ट रेट किसी पे डिपेंड कर दिया, रेपो रेट पर डिपेंड कर दिया। जैसे जैसे आरबीआई रेपो रेट चेंज करेगा तो इसका भी रेट चेंज हो जाएगा। ऐसे बॉन्ड को हमने बोला फ्लोटिंग इंटरेस्ट बॉन्ड। तीसरे टाइप के क्या हो सकते हैं? तीसरे टाइप के हो सकते हैं zero coupon bonds. Zero coupon bond समझते हैं यार भाई, ये अगर आप समझे तो अच्छी बात है। जीरो कूपन बॉन्ड में क्या होगा आप समझो। लेट से ये बॉन्ड है, इसकी हंड्रेड रुपीज की वैल्यू है एट परसेंट पे एक साल के लिए, ठीक है, ये इंटरेस्ट रेट है। जीरो कूपन का बॉन्ड का मतलब ये है कि इस बॉन्ड को हम थोड़े कम रुपए में खरीदेंगे, या इसका मान लो आप प्राइस मान लो वन जीरो एट रुपीज है, आपको अच्छे समझ में आएगा। अब देखो वन जीरो एट रुपीज का बॉन्ड का प्राइस है एट परसेंट पर और एक ईयर के लिए है। मैं आपको बॉन्ड का ये पेपर दे रहा हूं, लेकिन मैं आपको ये बॉन्ड का पेपर, मैंने कहा कि इंटरेस्ट रेट कुछ नहीं रखूंगा। आपने कहा ऐसा क्यों? मैं कह रहा बता रहा हूं भाई, कुछ नहीं रखूंगा, इंटरेस्ट रेट सुनो तो कुछ नहीं रखूंगा, इंटरेस्ट रेट मैं आपको नहीं दूंगा। एक सौ आठ रुपए का बॉन्ड है, एक साल के लिए है, पर इंटरेस्ट रेट यहां पर नहीं लिखा होगा, इंटरेस्ट रेट मैं नहीं दूंगा। तो फिर सर क्या मिलेगा हमको? मिलेगा क्या? मैं क्या करता हूं, इस बॉन्ड को आपको सिर्फ सौ रुपए का दे रहा हूं, इस बॉन्ड को आपको सिर्फ सौ रुपए का दे रहा हूं। एक साल बाद आना और एक सौ आठ रुपए लेके जाना, जो इसकी फेस वैल्यू में लिखा है। ये वैल्यू क्या है भाई? फेस वैल्यू तो है, एकदम फेस पर उसके मुंह के सामने चिपका के लिख दी है एक सौ आठ रुपए। तो मैंने सौ रुपए आपसे लिए और आपको ये बॉन्ड दिया, आप एक साल बाद आए, आपने मुझसे एक सौ आठ रुपए लिए, तो आपने एक्चुअल एट परसेंट तो मुझसे ले ही लिया। अरे आपको कितने का फायदा हुआ? आपने सौ रुपए दिए थे, आपको एक सौ आठ रुपए मिले, तो सौ रुपए में आठ रुपए मिले, तो कितना परसेंट हुआ फायदा? एट परसेंट का। इस बॉन्ड को मैंने कहा जीरो कूपन बॉन्ड, मैं इसमें कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं कर रहा हूं, आपको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं क्या कर रहा हूं, इसकी जो फेस वैल्यू है वो मैं दूंगा जब आप मैच्योरिटी के बाद आओगे, और इसको मैं कम में बेचूंगा आपको। यानी आप जब ये खरीदने आओगे तो मैं आपसे केवल सौ रुपए लूंगा, और आपको मैं जब आप लेने आओगे ये बॉन्ड तो मैं आपको एक सौ आठ रुपए दूंगा।
तो जब मैं ये बॉन्ड को बेचूंगा तो आपको कम रेट पर बेचूंगा, और जब आप लेने आओगे वापस पैसा अपना तो मैं आपको फेस वैल्यू वाला पैसा आपको वापस कर दूंगा। I hope कि आप समझ गए होंगे। एक सौ आठ रुपए का बॉन्ड है यार, कम में मैं तुझे दे दूंगा, अगर सौ रुपए में मैंने तुम्हें दे दिया, तुम एक साल बाद आओगे एक सौ आठ रुपए मिल गए, तो तुम्हें तो आठ रुपए का फायदा हुआ या नहीं हुआ? हो गया ना फायदा। तो बस यही चीज है। इसको हमने बोला जीरो कूपन बॉन्ड, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट नहीं लिखा रहता। इसको हम थोड़ा सा कम प्राइस पे बेचते हैं, फिर सामने वाला आता है मैच्योरिटी के बाद, वो पूरा फेस वैल्यू वाला प्राइस लेकर जाता है। I hope कि आप समझ गए। एक होता है इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड, समझो इस चीज को, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड, ये भी इजी है और इसका रीजन भी आपको समझ में आएगा। मान लो ये बॉन्ड का पेपर है, सौ रुपए का बॉन्ड है, एट परसेंट पर एक साल के लिए। एक साल बाद आओगे तो कितना रुपए मिलेगा आपको? एक सौ आठ रुपए मिलेगा। ठीक है, मैं कह रहा हूं एक सौ आठ रुपए मिलेगा, बहुत अच्छी बात है। आठ रुपए मेरे बढ़ गए, अगर देखें एब्सोल्यूट नंबर में तो आठ रुपए मेरे को मिले ज्यादा, बहुत अच्छी बात है। लेकिन हो सकता है एक साल बाद आओ और एक साल बाद टेन परसेंट इन्फ्लेशन भी बढ़ जाए। तो जो अब टेन परसेंट इन्फ्लेशन का मतलब क्या था? इन्फ्लेशन का क्या मतलब होता है कि प्र-, जितनी भी चीजें हैं, rise in the price of commodity, commodity के प्राइस में इंक्रीज हो जाए तो इन्फ्लेशन आ जाएगा, या रुपया की खरीदने की क्षमता कम हो जाए, purchasing power of currency decrease हो जाए तो इन्फ्लेशन आ जाएगा। यही था ना इन्फ्लेशन, पूरा पढ़ा चुका हूं भाई, अब ऐसा मत करना, इन्फ्लेशन तो पता होना चाहिए। इन्फ्लेशन टेन परसेंट का इन्फ्लेशन आ गया। अब समझो इस चीज को, अगर दस परसेंट का इन्फ्लेशन आ गया तो जो सौ रुपए का नोट पहले एक साल पहले काम कर रहा था वो आज एक सौ दस रुपए से होगा। यही तो समझाया था, जो सौ रुपए का नोट पहले एक साल बाद जो चीजें खरीद पा रहा था उतनी ही चीजें आज के समय पर एक सौ दस रुपए खरीद पाएगा, तभी तो दस रुपए चीजों के दाम बढ़ गए। तो जो आप मान लो समोसे का एक पैकेट खरीद रहे थे आप, जो सौ रुपए का था, अब टेन परसेंट उसका दाम बढ़ गया क्योंकि इन्फ्लेशन आ गया, तो वही समोसे का पैकेट आपको आज एक सौ दस रुपए में मिलेगा। अब सोचो, आपने अपना बॉन्ड में पैसा रखा, आपको एक सौ आठ रुपए मिला, लेकिन एक सौ आठ रुपए की एक्चुअल कीमत तो बहुत कम हो गई, क्योंकि एक्चुअल कीमत आठ, एक सौ आठ रुपए की तो एक पैकेट समोसा खरीद ही नहीं पाएगी वो, क्योंकि उसके लिए तो एक सौ दस रुपए चाहिए। यानी एब्सोल्यूट नंबर्स में तो आपने आठ रुपए कमाए, लेकिन रियल टर्म्स में आपने दो रुपए खो दिए क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ गया था। अरे समझे या नहीं समझे? पहले कॉन्सेप्ट समझो, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड समझाता हूं। इन्फ्लेशन क्या है भाई? चीजों के प्राइस बढ़ जाने। जो आपको समोसे का पैकेट सौ रुपए का मिल रहा था, आज वो एक सौ दस रुपए का मिल रहा है, लेकिन बॉन्ड पर आपने इन्वेस्ट किया, बॉन्ड पर आपको एट परसेंट मिला, यानी एक सौ आठ रुपए मिला। एक सौ आठ रुपए पहले अगर आप सौ रुपए लेते तो आपको ये मिल जाता, पर एक सौ आठ रुपए में आज आपको एक समोसे का पैकेट नहीं मिलेगा। तो रियल टर्म्स में आपने दो रुपए लॉस कर दिए। तो आपने जितने इन्वेस्ट किए उसकी जो वैल्यू थी आज उतनी भी वैल्यू नहीं बची है, आज उससे भी कम वैल्यू हो गई है उसकी। एब्सोल्यूट नंबर में तो आपने आठ रुपए कमाए, पर रियल टर्म्स में आपने दो रुपए का लॉस कर दिया। तो आपने कमाया तो कुछ है नहीं, लॉस अलग से कर दिया।
तो अगर ऐसे बॉन्ड अगर कोई गवर्नमेंट बेचेगी तो हम लेंगे क्या? हम कहेंगे भैया हमको नहीं चाहिए, इन्फ्लेशन इतना बढ़ रहा है यार प्रभु जी, और आप जो कह रहे हैं कि एट परसेंट बाद आपका एक, एक साल में एक सौ आठ रुपए मिल जाएगा, वो तो मिल जाएगा, लेकिन टेन परसेंट इन्फ्लेशन जो बढ़ रहा है उसकी वजह से रियल टर्म्स में तो मुझे लॉस हो जाएगा। तो फिर गवर्नमेंट कहती है यार ये सिचुएशन तो बड़ी क्रिटिकल है, हमें पैसे चाहिए क्योंकि हमारा तो फिस्कल डेफिसिट बढ़ रहा है। फिस्कल डेफिसिट क्या होता है अब सोचो, लगाओ दिमाग, थर्ड यूनिट में पढ़ा कर आया हूं। फिस्कल डेफिसिट मतलब उतना पैसा बोरो करना पड़ेगा, बोरो करना है तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज अगर इशू करती है तब गवर्नमेंट बोरो करती है पैसा। गवर्नमेंट पैसा बोरो करने के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इशू की, लोग खरीद नहीं रहे हैं। खरीद क्यों नहीं रहे हैं? क्योंकि इन्फ्लेशन ज्यादा हो रहा है, उनको रियल टर्म्स में नुकसान हो रहा है तो खरीदना नहीं चाहते हैं। तो गवर्नमेंट कहती है यार ये तो बड़ी आफत आ गई, ये बड़ी बला है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि मैं निकालता हूं इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड। तो कहा गया कि भैया ये क्या है इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड? तो कहा गया कि गवर्नमेंट ने कहा कि सर सुनो तो सही, ये एक बॉन्ड का पेपर है, इसमें लिखा है सौ रुपए का बॉन्ड है और इंटरेस्ट रेट पता क्या लिखा है? इंटरेस्ट लिखा रेट लिखा है consumer price index combined plus two percent and one year. अरे आप तो एकदम खुश हो गए भाई, क्यों खुश हो गए? इन्फ्लेशन कैसे नापते हैं? कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से नापते हैं। यूनिट नंबर फोर में हमने सब कुछ पढ़ा है। अब आपने इन, जो बॉन्ड है आपका उसको लिंक कर दिया इन्फ्लेशन से कि इंटरेस्ट रेट क्या होगा, इन्फ्लेशन प्लस टू परसेंट, यानी अगर इन्फ्लेशन टेन परसेंट है तो आपको कितना मिलेगा, ट्वेल्व परसेंट मिलेगा। तो अब आपको एक सौ बारह रुपए मिलेंगे और एक सौ दस रुपए का पैकेट का समोसा आता है, दो रुपए आपने गेन कर लिए। तो बॉन्ड को, इन्फ्लेशन को इंडेक्स कर दिया बॉन्ड में, इन्फ्लेशन को इंडेक्स कर दिया बॉन्ड के भीतर। कैसे? उसके इंटरेस्ट रेट में आपने सीपीआई लगा दिया कि भैया जितना भी इन्फ्लेशन का रेट है प्लस समथिंग आपको हम दे देंगे, तब तो खुश हो, तब तो रियल टर्म्स में लॉस नहीं होगा। अरे लोग कहे अब तो लॉस नहीं होगा, ले जाओ मेरा घर बार सब ले जाओ यार। <laughs> तो कहने का मतलब क्या है, इस बॉन्ड को हमने, इस बॉन्ड में इन्फ्लेशन को इंडेक्स कर दिया, तो ये कैसा बॉन्ड बन गया, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड। अरे वाह, मजा आ गया। ऐसे बॉन्ड को हमने कहा इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड, क्योंकि इसमें इन्फ्लेशन का जो इंपैक्ट है उसको भी इंक्लूड कर लिया आपने। रियल टर्म्स में आप जब भी होगा, कुछ भी होगा इन्फ्लेशन के साथ, रियल टर्म्स में तो आपको दो रुपए कमाकर मिलेगा ही मिलेगा। समझे इस चीज को? समझे? तो पहले तो लॉस हो रहा था, अब थोड़ा सा गेन हो रहा है क्योंकि आपने इन्फ्लेशन को भी इंडेक्स कर दिया। अब आपको गवर्नमेंट को सिक्योरिटीज में पैसा मिल जाएगा, गवर्नमेंट बोरो करने आएगी तो लोग पैसा देकर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदना चाहेंगे क्योंकि रियल टर्म्स में अब उनको फायदा हो रहा है। ऐसे बॉन्ड को हमने कहा इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड। तो आपने बॉन्ड के टाइप समझ लिए बैठे बैठे कि फिक्स्ड क्या है, फ्लोटिंग क्या है, जीरो कूपन क्या है और इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड है क्या। अच्छा, बॉन्ड इशू करता है उस हिसाब से बॉन्ड का नाम चेंज हो जाता है। आपको पता है ना कि जब वो बॉन्ड का पेपर गवर्नमेंट इशू करती है एक साल से भीतर के लिए तो उसको बोलते हैं ट्रेजरी बिल्स या cash management bill. Long term के लिए होता है तो बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या सॉवरेन बॉन्ड्स। यही चीज जब कंपनीज करती हैं तो हम बोलते हैं एक साल से कम वालों को bill of exchange, commercial paper, promissory notes, या अगर एक साल से ऊपर के लिए कंपनी इशू करती है तो हम बोलते हैं बॉन्ड्स या debentures भी बोल देते हैं।
बोल देते हैं ना, और ये हम समझेंगे अभी कि इंटरेस्ट रेट क्या होता है उनका, हम ये चीज़ समझेंगे। अभी आप ये समझ गए ना कि गवर्नमेंट भी इशू कर सकती है, कॉर्पोरेट भी इशू कर सकती है, नाम अलग अलग हो सकते हैं, बॉन्ड का मतलब बेसिकली आपके लिए सेम है। अब यहां पर समझते हैं प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट में क्या खेल होता है, और उसके बाद हम समझते हैं कई और चीजें, बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट समझते हैं। चलो, तो जैसा कि आप देख रहे हैं मोदी जी खड़े हैं मेरे सामने। अच्छा, मोदी जी ने, गवर्नमेंट है ये, गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू की, नई नई सिक्योरिटी इशू की, तो मैं वो चीज कहां से खरीदूंगा भैया? शेयर हो चाहे बॉन्ड हो, जब भी नया होगा कहां जाओगे यार? प्राइमरी मार्केट में जाओगे। तो मैं प्राइमरी मार्केट में जाकर गवर्नमेंट के गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद के ले आया, ठीक है। हो सकता है वो सिक्योरिटीज का नाम क्या है, सौ रुपए का है, एट परसेंट पे है और एक साल के लिए है। वो हम स्टैंडर्ड मान लेते हैं ताकि हर चीज हमें समझ में आए उसी के रेफरेंस में, है ना, आपको भी समझ में आएगा। तो प्राइमरी मार्केट में मैं गया और बॉन्ड का एक पेपर जिसकी कीमत है सौ रुपए, एट परसेंट पे एक साल के लिए, वो मैंने मोदी साहब से खरीद लिया, नया एकदम ताजा ताजा एकदम ताजा, ठीक है। उसके बाद मैं क्या कर सकता हूं, मेरे पास ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है तो मैं दूसरों को जाकर सेकेंडरी मार्केट में बेच सकता हूं। जैसे कि ओएलएक्स में आप पुरानी एसी बेच रहे थे, वैसे ही वो अब आ गया बॉन्ड का पेपर मेरे पास, अब मैं जाकर सेकेंडरी मार्केट में किसी और को बेच सकता हूं और सेकेंडरी मार्केट में ही मोल भाव कर सकता हूं। एसी बेचने जाते हो ओएलएक्स पे तो वहीं पर तो मोल भाव करते हो, वहीं पर तो करते हो ना कि यार मैं पांच हजार नहीं, साढ़े चार हजार नहीं, तीन हजार, यही सब वहां पर करते हो। तो सेकेंडरी मार्केट में मैं मोल भाव कर सकता हूं। अब सेकेंडरी मार्केट में मोल भाव कर रहा हूं, मुझको मोल भाव करते हुए देखिएगा। सेकेंडरी मार्केट में मैं गया, ये बॉन्ड का पेपर क्या था, लिख लेता हूं दोबारा आपके लिए, सौ रुपए का पेपर है, एट परसेंट का एक साल के लिए, ये बॉन्ड है। इस बॉन्ड के पेपर में, अब ये पेपर मेरे पास है, मैं सेकेंडरी मार्केट में जाकर लोगों को बेचना चाह रहा हूं, ठीक है। अब सेकेंडरी मार्केट में मैं गया, मैंने कहा कोई बॉन्ड लेना चाहता है, इस बॉन्ड की बहुत डिमांड है, तो कोई लेना चाहता है क्या? बहुत लोग आ गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस लोग आ गए मेरे पास कि नहीं नहीं ये बॉन्ड का पेपर मुझे चाहिए। तो मैंने देखा अरे बॉन्ड की इतनी ज्यादा डिमांड है इसकी, अरे इस बॉन्ड को मैं सौ रुपए में तो नहीं बेचूंगा, इस बॉन्ड को तो मैं सौ रुपए में नहीं बेचूंगा। तो लोगों ने कहा कि मैं एक सौ एक रुपए दूंगा। मैंने कहा ना ना अभी नहीं अभी नहीं, और बढ़ाओ और बढ़ाओ। लोगों ने कहा कि एक सौ दो रुपए, मैंने कहा ना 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 अभी और बढ़ाओ और बढ़ाओ तभी बेचूंगा। तो लोगों ने कहा कि अरे एक सौ तीन रुपए देंगे। एक भाई साहब आए कि बोली लगाए कि एक सौ तीन रुपए, मैंने कहा एक दो तीन तुमको दे दिया। तो मैंने एक सौ तीन रुपए का बॉन्ड उस भाई साहब को बेच दिया। मुझे क्या फायदा, मुझे तीन रुपए का फायदा हो गया, तीन रुपए का फायदा हो गया। इन भाई साहब को क्या फायदा, इन भाई साहब के पास ये एक सौ तीन रुपए का बॉन्ड आया। अब इन्होंने एक सौ तीन रुपए का खरीदा, इनको एक साल बाद कितना रुपए मिलने वाला है, एक सौ आठ रुपए मिलने वाला है। समझो इस चीज को, उन्हें एक साल बाद एक सौ आठ रुपए भी मिलेगा। भाई गवर्नमेंट के पास ये बॉन्ड का पेपर लेके जाओगे तो गवर्नमेंट ने जो वादा किया है गवर्नमेंट वही देगी। तुम सेकेंडरी मार्केट में कुछ भी करते रहो, तुमसे मतलब नहीं उनको।
तो गवर्नमेंट तो आपको एक साल बाद जाओगे, गवर्नमेंट ने कहा कि सौ रुपए का ये बॉन्ड है, एट परसेंट पर है एक साल के लिए, मैं आपको एक सौ आठ रुपए दूंगा। आप चाहे सेकेंडरी मार्केट में एक सौ तीन का खरीदो, एक सौ पांच का खरीदो, नब्बे खरीदो, चाहे जीरो रुपए का खरीद लो, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो गवर्नमेंट का तो एकदम फिक्स है कि आपको एट परसेंट इंटरेस्ट रेट देने वाला है, ठीक है। तो ये तो कभी चेंज नहीं होगा। अब आप समझो इस चीज को। लेकिन सेकेंडरी मार्केट में जो सेकेंडरी मार्केट का इंटरेस्ट रेट है वो चेंज होता है। कैसे कैसे कैसे? देखो एक सौ तीन रुपए का बॉन्ड है, आपने एक सौ तीन रुपए का खरीदा और आपको फायदा कितने का है, क्योंकि एक सौ आठ रुपए मिलेंगे तो आपको पांच रुपए का फायदा है, पांच रुपए का फायदा है। परसेंटेज में आपका फायदा निकाला तो कितना निकल के आएगा, अप्रॉक्स फोर फाइव परसेंट के बीच में निकल कर आएगा, आप निकाल के देख लेना। तो यानी ये बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट है एट परसेंट, लेकिन एक्चुअल में मुझे फायदा कितना हो रहा है, जिसने खरीदा है, जिसने मुझसे खरीदा है उसको कितना का फायदा हो रहा है, उसको केवल फोर फाइव परसेंट का फायदा हो रहा है। कैसे? क्योंकि उसने एक सौ तीन रुपए का खरीदा है और उसको एक सौ तीन रुपए पर एक सौ आठ रुपए मिलेगा, यानी पांच रुपए ज्यादा मिलेगा, यानी उसको फोर फाइव फाइव परसेंट का फायदा होगा। उसको लग रहा है ये फायदा भी ठीक है यार, इतना मिल रहा है मुझे, ठीक है, वो खुश है तो खरीद रहा है, मुझे क्या प्रॉब्लम है, मुझे तो एक सौ तीन रुपए मिल गए, मैं तो मार्केट से बाहर निकल आया, मैंने आया प्राइमरी मार्केट से खरीदा, सेकेंडरी मार्केट में देकर बेच के अपना एक सौ तीन रुपए लेके बाहर निकल गया, मेरे को तीन रुपए का फायदा हो गया, जय जय राम राम। तो अगर मैं तीन रुपए नहीं लेता, मैं सेकेंडरी मार्केट में बेचने नहीं जाता, तो एक साल बाद मुझे कितना मिलता, मुझे भी एक सौ आठ रुपए मिलता, लेकिन एक साल मुझे वो चीज होल्ड करनी पड़ती, तब मुझे एक सौ आठ रुपए मिलता। मैंने उसको एक सौ तीन रुपए में बेच दिया सेकेंडरी मार्केट में। लोगों ने कहा ठीक है, जिसने एक सौ तीन में खरीदा उसको फोर फाइव परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिला। यानी अगर मैं देखूं एक, एक और क्राइटेरिया मान के चलो, चलो एक और चीज मान के चलते हैं कि मैं मार्केट में गया अपना ये बॉन्ड का पेपर बेचने, कोई खरीदने के लिए ही नहीं आया, मुझे लोगों के पास जा जाकर कहना पड़ रहा है कि भैया खरीद लो ये पेपर, ये पेपर मुझे नहीं चाहिए, मैंने गवर्नमेंट से गलती से खरीद लिया है, मेरे से गलती से मिस्टेक हो गई है। तो मैंने लोगों से कहा कि यार मेरे ते मुंह ते निकल गई, मेरे गलती से मिस्टेक हो गई। अब लोग क्या कह रहे हैं कि मिस्टेक हो गई, मुझे तो नहीं खरीदना है। तो मैंने कहा यार सौ रुपए का पेपर है, मैं तुमको यार पंचानवे रुपए में दे दूंगा, पंचानवे में दे दूंगा यार, तुम खरीद लो। लोगों ने कहा ना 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 ना, हमें ना खरीदना भैया, हमें ना खरीदना। फिर मैंने कहा यार चलो नब्बे रुपए का मैं तुम्हें वो पेपर दे दूंगा। लोगों ने कहा यार इतना रो रहा है, इतना रो रहा है यार, दे दो यार इसको, चलो। तो लोगों ने नब्बे रुपए का मेरे से खरीद लिया, मेरे को दस रुपए का नुकसान हो गया। वो सर्कमस्टांसेस अलग हो सकते हैं, मुझे लग रहा था कि मुझे बीस तीस चालीस रुपए का नुकसान हो जाएगा, अभी मेरे को सिर्फ दस रुपए का नुकसान हुआ है तो मैं खुश हूँ। सबका परसेप्शन, परसेप्शन अलग अलग है। तो नब्बे रुपए का मैंने वो चीज उसको बेच दी, मुझे घाटा दस का हो गया, लेकिन उसको क्या हुआ, अब वो नब्बे रुपए का उसने खरीदा, लेकिन उसको मिलेगा कितना रुपए, मिलेगा तो एक सौ आठ ही रुपए मिलेगा उसको, तो उसको अठारह रुपए ज्यादा मिला। अठारह रुपए किस पर मिला, नब्बे रुपए पर। परसेंटेज निकालोगे तो आएगा ट्वेंटी परसेंट, यानी उसको कितने का फायदा हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट का फायदा हो रहा है। तो उसको इफेक्टिवली कितना मिल रहा है इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट वहां पर तो एट परसेंट लिखा है, लेकिन सेकेंडरी मार्केट में बेचने खरीदने में उसको कितना इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, उसको बीस परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है।
तो आपने दो सर्कमस्टांसेस देखे एक साथ एक समय, जब डिमांड बहुत ज्यादा थी बॉन्ड की और सप्लाई बहुत कम थी तो डिमांड के प्राइस बढ़ रहे थे। प्राइस कहां पर बढ़ेंगे, ये सब बढ़ घट कहां रहा है, सेकेंडरी मार्केट में रहा है। ये बॉन्ड का प्राइस तो सेम रहेगा प्राइमरी मार्केट वाला, ये पेपर में जो लिख गया वो लिख गया, लेकिन ये सब चीज चेंज कहां पर हो रही होंगी, सेकेंडरी मार्केट में चेंज हो रही होंगी। एसी का दाम तो वही है, एसी का दाम लेने वाले चेंज कर रहे हैं, देने वाले चेंज कर रहे हैं, ये यहां पर इतना ही लिखा रहेगा। लेकिन सेकेंडरी मार्केट में बॉन्ड प्राइस चेंज होंगे। कैसे चेंज होंगे? जिस सेकेंडरी मार्केट में जिस बॉन्ड को आप जिस प्राइस पे खरीदोगे वो बॉन्ड प्राइस बन जाएगा ना। तो सेकेंडरी मार्केट में अगर 103 रुपए का खरीदा तो आपको 103 का मिला, तो आपके लिए तो बॉन्ड प्राइस वो है, गवर्नमेंट के लिए बॉन्ड प्राइस तो 100 रुपए ही है। सेकेंडरी मार्केट में आप जो बेच खरीद रहे हो आपको तो उतने का पड़ेगा ना। एसी अगर आप 5000 का ले रहे हो सेकेंडरी मार्केट में तो आपको कॉस्ट कितनी की पड़ी, 5000 की। ऐसी बॉन्ड अगर आप सेकेंडरी मार्केट में 90 रुपए का ले रहे हो तो आपको कितना पड़ा, 90 रुपए का पड़ा। तो बॉन्ड का प्राइस सेकेंडरी मार्केट पे किस पे डिपेंड करता है कि बॉन्ड की कितनी डिमांड है, कितनी सप्लाई है। अगर बॉन्ड की सेकेंडरी मार्केट में डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है तो बॉन्ड के जो प्राइसेस होंगे वो बढ़ेंगे। अभी तो एग्जांपल दिया कैसे बढ़ेंगे, 103 रुपए हो गया कि भैया मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, सब कह रहे थे। लेकिन अगर उल्टा हो जाए कि बॉन्ड की डिमांड बहुत कम हो और सप्लाई बहुत ज्यादा हो, बॉन्ड ऐसे तैर रहे हो और कोई खरीदना नहीं चाहता, तो क्या होगा, बॉन्ड के प्राइस कम हो जाएंगे। अरे यही तो कॉन्सेप्ट है, इन्फ्लेशन में भी तो यही कॉन्सेप्ट है। चीजों के प्राइस कब बढ़ते हैं, जब डिमांड ज्यादा होती है, सप्लाई कम होती है, चीजों के प्राइस बढ़ते हैं। तो बॉन्ड भी तो एक प्राइस सिक्योरिटीज ही है, एक पेपर ही तो है, उसके प्राइस कब बढ़ेंगे, जब डिमांड ज्यादा होगी, सप्लाई कम होगी, तो उसके प्राइस बढ़ जाएंगे। समझा या नहीं समझा? इतना समझ में आया? तो बॉन्ड के प्राइस घट कब रहे हैं, बढ़ कब रहे हैं। सेकेंडरी मार्केट में सब खेल हो रहा है, प्राइमरी मार्केट का ही खेल नहीं। प्राइमरी मार्केट में जिस रुपए पे मिलेगा उतने का ही मिलेगा, नया एसी है उतने ही दाम पर मिलेगा, सिर्फ एक दाम <laughs> लिखा रहता ना कई दुकान पर, एक दाम भैया, कोई बार्गेनिंग नहीं। अब बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट क्या है, बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट क्या है, समझो इस चीज को। 103 का खरीदा तो आपको 4-5% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा था, 4-5% के बीच में मिल रहा था। आपने 90 रुपए का खरीदा तो आपको 20% का इंटरेस्ट रेट मिल रहा था। ये जो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट जो आपको सेकेंडरी मार्केट में मिलता है, इसको हम बोलते हैं बॉन्ड यील्ड। तो अगर, अगर मैं ये कहूं तो क्या गलत होगा कि बॉन्ड का प्राइस जो है वो बॉन्ड यील्ड के इन्वर्सली रिलेशनशिप में है, इनवर्स प्रोपोर्शनल है। यानी जब जब बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, 100 से 101, 102, 103, जब जब बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा तो बॉन्ड की यील्ड कम होगी। क्यों? क्योंकि अगर नॉर्मल बॉन्ड का पेपर देखो तो यील्ड कितनी थी, 8% थी। अरे नॉर्मल कितनी थी, वहां पर कितना लिखा था, 8% लिखा था ना इंटरेस्ट रेट। तो नॉर्मल पे तो हम कहां पर हैं, 8% पे हैं। ये नॉर्मल लाइन मान लो, पॉवर्टी लाइन मान लो, जैसे कि पॉवर्टी लाइन मानते हो, ये नॉर्मल लाइन हो गई 8%। अब सेकेंडरी मार्केट में अगर बॉन्ड के प्राइस बढ़ेंगे तो क्या होगा, ये जो यील्ड है वो कम होती जाएगी, 4% 5% यहां पर आ जाएगी। लेकिन अगर सेकेंडरी मार्केट में बॉन्ड के प्राइस घटेंगे तो बॉन्ड जो है यील्ड जो है बढ़ती जाएगी, जैसे कि आपने देखा 20% हो गई।
समझा या नहीं समझा? तो बॉन्ड यील्ड क्या है? Bond is nothing but effective interest rate in the secondary market. Secondary, secondary market में जैसे बॉन्ड प्राइस चेंज हो रहा है वैसे इंटरेस्ट भी तो चेंज हो रहा है। उस पेपर में इंटरेस्ट रेट नहीं, जो हम खरीद बेच रहे हैं उसके हिसाब से आपको जो प्रॉफिट हो रहा है वो इंटरेस्ट रेट चेंज हो रहा है, हो रहा है नहीं, उसको हमने बोला बॉन्ड यील्ड। तो उस इंटरेस्ट रेट को, इस 20% को हम क्या बोलेंगे? Bond yield. इस 4-5% को क्या बोलेंगे? Bond yield. और ये कम ज्यादा कैसे नाप रहे हो आप? इस रेफरेंस से। किस रेफरेंस से? जिसमें गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था। तो गवर्नमेंट का इंटरेस्ट रेट ये है, उसके ऊपर इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट यहां पर है कि यहां पर है, वो डिपेंड करता है कि बॉन्ड यील्ड कैसी है, वो डिपेंड करता है कि बॉन्ड प्राइस कैसा है। समझा या नहीं? इतनी बात आपको समझ आई या नहीं आई? यहां तक ठीक है। बॉन्ड यील्ड समझे, यानी जब जब बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, यानी बॉन्ड की डिमांड ज्यादा होगी, सप्लाई कम होगी, तो बॉन्ड के प्राइस बढ़ेंगे तो बॉन्ड यील्ड कम होगी। उल्टा सोचो, सोचो भाई, अगर बॉन्ड के प्राइस जो है, बॉन्ड की सप्लाई बहुत ज्यादा है, बॉन्ड की डिमांड बहुत कम है, तो बॉन्ड के प्राइस जो है वो नीचे आएंगे तो बॉन्ड की यील्ड ऊपर हो जाएगी। क्यों? जैसे जैसे प्राइस नीचे आए, 90 आ गया प्राइस, तो बॉन्ड यील्ड क्या हो गई? 20% हो गई। कैसे हो गई थी? अभी बताया था ना कि 90 पर आपको 18 रुपए ज्यादा मिलेंगे, तो 18 डिवाइड बाई 90 इंटू 100 कितना आएगा? ये 20% आएगा। समझा इस चीज को? समझा। बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट आया। तो बेसिकली बॉन्ड यील्ड का जो कॉन्सेप्ट है ये सेकेंडरी मार्केट का कॉन्सेप्ट है। ये किस मार्केट का कॉन्सेप्ट है? सेकेंडरी मार्केट का कॉन्सेप्ट है। यहां तक बात समझ आई? ठीक है। अब इतनी कहानी हमने पढ़ी है तो आपने एक चीज समझी होगी कि प्राइमरी मार्केट में हर चीज नहीं मिलती है, सेकेंडरी मार्केट में ओल्ड होता है, और सेकेंडरी मार्केट का कॉन्सेप्ट है बॉन्ड यील्ड। ये आपने यहां तक समझा, इतना आपको समझ में आ गया। अब बॉन्ड यील्ड का इंपैक्ट समझना है हमें इकोनॉमी पे, ये बस लास्ट चीज हमें समझनी है, फिर इसके बाद आप ब्रेक ले सकते हैं। तो बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट समझते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि किसी चीज में रिस्क ज्यादा है तो आपको रिटर्न भी ज्यादा मिलना चाहिए। सिंपल सी बात है, अगर आपने किसी रिस्की चीज में इन्वेस्ट किया है तो आपको रिटर्न भी ज्यादा मिलना चाहिए। अगर जहां पर रिस्क कम होगा वहां पर रिटर्न आपका कम होगा, समझो इस चीज को। तो अगर जब गवर्नमेंट जब बॉन्ड इशू करती है तो गवर्नमेंट कभी डिफॉल्ट नहीं करती है, गवर्नमेंट डिफॉल्ट नहीं करती, यानी गवर्नमेंट में जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका सिक्योर इन्वेस्टमेंट है। तो गवर्नमेंट में अगर रिस्क कम है तो गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट जो ऑफर करती है वो भी कम होता है। आपको 8% ऑफर करेगी, 9% ऑफर करेगी, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करेगी, ऐसा ठीक है। लेकिन कॉर्पोरेट जब बॉन्ड इशू करते हैं तो उनके जो इंटरेस्ट रेट होते हैं, तो कॉर्पोरेट बॉन्ड इशू करते हैं, लेट्स से 100 रुपीस का बॉन्ड इशू किया और जो एक्स इंटरेस्ट रेट होगा, वो जो इंटरेस्ट रेट होता है वो सर्टेन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। वो सर्टेन फैक्टर्स हैं क्या, वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो कॉर्पोरेट सेक्टर का जो बॉन्ड होगा, जिसे हम कॉर्पोरेट बॉन्ड्स बोल रहे हैं या debentures बोल रहे हैं या बॉन्ड्स बोल रहे हैं, उनके जो इंटरेस्ट रेट होंगे वो सर्टेन फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं। पहला फैक्टर है credit rating of the company, यानी रिस्क क्या है कंपनी में इन्वॉल्व। अगर रिस्क ज्यादा होगा कंपनी में इन्वॉल्व तो हम इंटरेस्ट रेट भी उनको ज्यादा ऑफर करना पड़ेगा, तभी हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, वरना हम क्यों इन्वेस्टमेंट करें भाई। अगर हम रिस्क ले रहे हैं तो भैया रिस्क लेंगे तो क्या होगा, हमें रिटर्न भी अच्छे मिलने चाहिए। रिस्क है तो इश्क है, मूवी तो देखी होगी आपने, वो बिग बुल है ना, एक बिग बुल है और एक और है, है ना, वो पूरा सीरियल टाइप का है, सीरीज टाइप का है, देखा होगा आपने I think. तो सर्टेन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कॉर्पोरेट्स के बॉन्ड। पहला फैक्टर क्या है, credit rating of the agency. अगर कोई कंपनी जो है वो किसी से लोन लिया है और किसी के लोन पर डिफॉल्ट किया है, यानी रिस्क ज्यादा है, तो ऐसी कंपनी को high rate of interest offer करना पड़ेगा, तभी मैं उनसे उनका बॉन्ड का पेपर खरीदूंगा और उनको पैसा दूंगा, तभी मैं उनको फाइनेंस करूंगा। भैया बॉन्ड का पेपर खरीद के आप फाइनेंस ही तो कर रहे हो। दूसरी चीज, bank rate interest rate, bank के जो डिपॉजिट इंटरेस्ट रेट है, जो आप बैंक में डिपॉजिट कर रहे हो, अगर बैंक में आप डिपॉजिट कर रहे हो, बैंक आपको 8% का डिपॉजिट इंटरेस्ट रेट दे रहा है, तो आपको उससे ऊपर ही ऑफर करना पड़ेगा, नहीं तो अच्छा है ना बैंक में जाकर जमा कर दें भाई, हम बैंक में जाकर जमा कर दें, हम फिक्स डिपॉजिट बनवा लेना, अपनी एफडी बनवा लें। अगर आप कोई कंपनी मेरे को 7% दे रहा है तो मैं कंपनी का बॉन्ड क्यों खरीदूंगा, क्यों इतना रिस्क लूं और रिस्क लेने के बाद भी अपने आप को आफत में डालूं, इससे अच्छा बैंक में जमा कर देता हूं, एफडी बनवा लेता हूं। तो बैंक जो ऑफर कर रही है उससे ऊपर ऑफर करना पड़ेगा, तभी मैं मोटिवेटेड हूंगा कि आपका बॉन्ड खरीदूं, ठीक है। और बॉन्ड यील्ड, बॉन्ड यील्ड कैसी कि अगर गवर्नमेंट की जो बॉन्ड यील्ड है, तो गवर्नमेंट की बॉन्ड यील्ड अगर 20% है, यानी सेकेंडरी मार्केट में बेचने खरीदने पर किसी को 20% का फायदा हो रहा है, तो कंपनीज अगर 18% पे 15% ऑफर करेंगी तो मैं क्यों ही खरीदूंगा कंपनी से। समझो ना यार, सेकेंडरी मार्केट में, सेकेंडरी मार्केट में अगर मुझे बॉन्ड यील्ड 20% की मिल रही है, यानी मुझे कोई 90 रुपए में बेच रहा है और मुझे 18 रुपए का फायदा हो रहा है, तो मैं यार वही ना खरीद लूं, मुझे 20% का फायदा हो रहा है। और कंपनी क्या ऑफर कर रही है, कंपनी मुझको केवल 18 से 15% ऑफर कर रही है। तो इससे बेहतर तो अच्छा है कि मैं गवर्नमेंट का बॉन्ड खरीद लूं जिसकी यील्ड अच्छी हो। तो यील्ड क्यों अच्छी है? क्योंकि गवर्नमेंट के उस बॉन्ड की कोई डिमांड नहीं कर रहा है, इसलिए यील्ड अच्छी है, तो मैं वही खरीद लेता हूं। मैं इनके कॉर्पोरेट सेक्टर के बॉन्ड क्यों ही खरीदूं? तो कॉर्पोरेट सेक्टर के बॉन्ड आप जब तक नहीं खरीदोगे जब तक आपको ये जो रिस्क के हिसाब से आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो कॉर्पोरेट को बॉन्ड यील्ड से ऊपर आपको देना पड़ेगा, यानी अगर बॉन्ड यील्ड 20% है तो कॉर्पोरेट्स को 25% आपको ऑफर करना पड़ेगा, तभी आप उनका बॉन्ड खरीदोगे, वरना नहीं खरीदोगे। जाहिर सी बात है ना, कॉमन सेंस है ये बात। तो ये बात आपको समझ में आ गई। तो इससे इंपैक्ट क्या पड़ रहा था इकोनॉमी में? अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ती है, इंपैक्ट समझना, तो कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट होता है। क्राउडिंग आउट कैसे होता है ये समझो। क्राउडिंग आउट कैसे होगा दोस्तों? अगर बॉन्ड यील्ड 20% है, क्योंकि गवर्नमेंट ने इतने ढेर सारे बॉन्ड की सप्लाई कर दी है, खूब ढेर सारे बॉन्ड अपने निकाल दिए हैं, तो बॉन्ड की सप्लाई बहुत ज्यादा है, डिमांड उतनी है नहीं, तो बॉन्ड के प्राइस जो है वो नीचे चले जाएंगे और बॉन्ड यील्ड बढ़ जाएगी। हो सकता है बॉन्ड यील्ड 20% हो गई है। तो जब कॉर्पोरेट सेक्टर अपना बॉन्ड इशू करेगा तो उसको 25% जो है इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा, यानी 100 रुपए के इन्वेस्टमेंट पर उसको 125 रुपए लौटा के देने पड़ेंगे। कॉर्पोरेट कह रहा है यार 125 रुपए देने से अच्छा है कि मैं बॉन्ड इशू ना करूं, मेरे को प्रॉफिट की जगह लॉस हो जाएगा, भाई मैं 20% दे ही नहीं सकता हूं। तो कॉर्पोरेट सेक्टर क्या है, वो बॉन्ड इशू करेंगे तो बॉन्ड कोई खरीदेगा नहीं, तो वो इशू ही करना बंद कर देगा। यानी जब भी मार्केट, जब भी इकोनॉमी में बॉन्ड यील्ड बढ़ेगी तो कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट होगा, यानी कॉर्पोरेट सेक्टर लोन नहीं ले पाएंगे। भाई आप बॉन्ड का पेपर खरीद के उनको लोन ही तो दे रहे हो, कॉर्पोरेट सेक्टर लोन नहीं ले पाएंगे मार्केट में, तो मार्केट से वो पैसा उठाकर नहीं ले पाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको पैसा उठाने के लिए और ज्यादा इंटरेस्ट रेट ऑफर करना पड़ रहा है, जो कि वो कर नहीं पा रहे हैं। तो उनको क्या करना पड़ रहा है भाई, वो लोन नहीं ले पा रहे हैं। और जीडीपी का फॉर्मूला लिंक करो, अब जीडीपी का फॉर्मूला बाय एक्सपेंडिचर मेथड क्या था, C plus I plus G plus N X. अगर कॉर्पोरेट सेक्टर लोन नहीं ले पाएगा तो इकोनॉमी में जो ये इन्वेस्टमेंट बाय फर्म्स है ये बढ़ नहीं पाएगा, तो जीडीपी ग्रो नहीं हो पाएगी, तो हमारी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। यानी जब भी बॉन्ड यील्ड बढ़ती है इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। क्यों? क्योंकि उससे कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट होता है, कॉर्पोरेट सेक्टर मार्केट से जाकर पैसा उठा नहीं पाता है, तो मार्केट से जाकर पैसा नहीं उठा पाता है तो अपनी इकोनॉमी को, अपनी इंडस्ट्री को एक्सपेंड नहीं कर पाता है। जब वो इन्वेस्टमेंट नहीं करता इकोनॉमी में तो जीडीपी जो है वो कम हो जाती है। लिंक समझ गए? तो पहला क्या दिक्कत है कि कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट होता है बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से। और बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से आप एक प्रिडिक्शन भी कर सकते हो, समझो इस चीज को, ये समझ गए तो आप थोड़ा सा शेयर मार्केट का खेल भी समझोगे, बॉन्ड मार्केट का भी। बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से प्रिडिक्शन कर सकते हो आपको इकोनॉमी में क्या होने वाला है। समझो इस चीज को। हो सकता है आज मैं बैठ के सोच रहा हूं कि इकोनॉमी में आगे चल के दो तीन महीने में बूम आने वाला है। कैसे? हो सकता है कोविड का लॉकडाउन हट गया है, कंपनी खूब ढेर सारे लोन ले रही है, आईपीओ इशू कर रही है, पैसा ले रही है, लोन ले रही है और अपनी इंडस्ट्रीज को एक्सपेंड कर रही है, इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट कर रही है, तो जीडीपी ग्रो होगी, तो बूम आने वाला है इकोनॉमी में। अगर इकोनॉमी में बूम आने वाला है तो मैं बताओ शेयर खरीदना चाहूंगा या बॉन्ड खरीदना चाहूंगा? कॉमन सेंस लगाओ, स्टॉप कर दो वीडियो को और सोचो और मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि शेयर खरीदेंगे कि बॉन्ड खरीदेंगे। अगर रिप्लाई नहीं आएगा तो पढ़ाना बंद कर दूंगा भैया, क्योंकि आपका इनपुट के बिना ये काम ही बेकार है। तो शेयर खरीदूं या बॉन्ड खरीदूं, आप बताओ किसमें मैं इन्वेस्ट करूं? इकोनॉमी आगे चल के दो तीन महीने में बूम में आने वाली है, मैं किसमें इन्वेस्ट करूं? मैं इन्वेस्ट करूं shares में। क्यों? shares में इन्वेस्ट करूंगा तो जब कंपनी को ढेर सारा प्रॉफिट होगा आगे चल के तो ज्यादा प्रॉफिट होगा, क्योंकि कंपनी बूम में आने, इकोनॉमी बूम में आने वाली है तो ज्यादा प्रॉफिट होगा, तो मुझे शेयर खरीदने में ज्यादा फायदा होगा, तो मैं बॉन्ड खरीदना नहीं चाहूंगा। ठीक है, पहली चीज तो ये हो गई, आप बॉन्ड नहीं खरीदोगे। ठीक है, दूसरा लॉजिक समझो, अगर कंपनी में बूम नहीं आने वाला, कंपनी जो है वो कंपनी जो है रिसेशन में जाने वाली है, रिसेशन में जाने वाली है कंपनी, कंट्री जो है, इकोनॉमी जो है वो रिसेशन में जाने वाली है, यानी जीडीपी ग्रोथ रेट कम होने वाली है। आपको ये बात पता चल गई। जब कम, जब कंट्री, जब इकोनॉमी रिसेशन में जाने वाली होगी तब बताओ आप shares खरीदना चाहोगे या बॉन्ड खरीदना चाहोगे? तब आप बॉन्ड खरीदना चाहोगे। और ऐसा क्यों है भाई? क्योंकि बॉन्ड में आपको फिक्स इंटरेस्ट रेट गारंटीड होता है। रिसेशन में क्या होगा, कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगी, लॉकडाउन लग जाएगा तो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, उनके सामान बिकेंगे नहीं तो उनको लॉस होगा। और अगर आपने shares रखे हैं अपने पास तो आप ओनर हैं, लॉस में आपको लॉस बियर करना पड़ जाएगा। तो जब कम, जब इकोनॉमी रिसेशन में जाने लगी तो आप बॉन्ड में खर्चा करो, बॉन्ड में इन्वेस्ट करो। जब आपको लगे कि इकोनॉमी बूम में जाने वाली है तो आप shares में इन्वेस्ट करो। ऐसा क्यों?
क्योंकि जब आप shares में इन्वेस्ट करोगे तो आप ओनर हो तो आपको ज्यादा प्रॉफिट होगा। और रिसेशन में जाए तो क्यों बॉन्ड? क्योंकि आपको एक फिक्स्ड गारंटीड इन्वेस्टमेंट मिलेगा। shares रखोगे अपने पास तो इकोनॉमी अगर जाएगी नीचे तो आप लॉस होगा उस कंपनी को, तो आपको भी लॉस बियर करना पड़ेगा। I hope कि आप कॉन्सेप्ट समझ रहे हो। अब एक चीज समझो, यहां पर इकोनॉमी बूम में आने वाली है तो आप shares ज्यादा खरीदोगे, shares ज्यादा खरीदोगे तो बॉन्ड की डिमांड आप करोगे ही नहीं। अब सोचो बॉन्ड की डिमांड बहुत कम हो रही है सेकेंडरी मार्केट में, डिमांड कम है और सप्लाई ज्यादा ही है पहले से, जितनी है सप्लाई, सप्लाई तो उतनी ही है, तो डिमांड कम है सप्लाई ज्यादा है, तो क्या होगा भाई? तो बॉन्ड के प्राइस क्या हो जाएंगे, नीचे आ जाएंगे, तो बॉन्ड यील्ड बढ़ जाएगी। तो जब इकोनॉमी में बॉन्ड यील्ड बढ़ने लगी, यानी कोई भी इंटरेस्टेड नहीं है बॉन्ड खरीदने में, तो क्या लगेगा सबको कि हो सकता है इकोनॉमी दो तीन महीने में shares इकोनॉमी जो है वो बूम में आने वाली है, तभी सब लोग जाकर shares खरीद रहे हैं, बॉन्ड की कोई डिमांड नहीं कर रहा है। तो जब भी बॉन्ड यील्ड बढ़े तो ये भी एक इंडिकेशन है, मतलब बहुत से फैक्टर्स होते हैं, पर आप ये भी सोच सकते हो ना कि ये भी एक इंडिकेशन है कि अगर बॉन्ड यील्ड बढ़ रहा है that means कि आगे दो तीन चार महीनों में आगे चलकर इकोनॉमी बूम में आने वाली है, तभी कोई बॉन्ड की डिमांड नहीं कर रहा है, तभी कोई बॉन्ड की डिमांड नहीं कर रहा है। समझिए इस चीज को। तो बॉन्ड यील्ड जब बढ़ता है इकोनॉमी में तो दो चीजें होती हैं। आप इकोनॉमी का प्रेडिक्शन कर सकते हो कि इकोनॉमी आगे चल के बूम में आने वाला है। अगर बॉन्ड यील्ड बहुत कम हो रही है तो आपको समझ जाना चाहिए कि सब लोग बॉन्ड की डिमांड कर रहे हैं, यानी आगे चल के इकोनॉमी में रिसेशन आने वाला है, इकोनॉमी में स्लो डाउन आने वाला है। तो बॉन्ड यील्ड के बढ़ने से आप दो चीजें प्रिडिक्ट कर सकते हो, इकोनॉमिक प्रिडिक्शन कर सकते हो और कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट किस तरह से हो रहा है ये आपने समझा। अब एक चीज और समझते जाओ कि फेडरल रिजर्व जब अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा देता है तो उसका इंपैक्ट क्या पड़ता है। देखो यूएसए में बैठा फेडरल रिजर्व, उनका जो सेंट्रल बैंक है वो उसने अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए। जब उसने अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए तो हमारे जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है, एफपीआई, मेनली तो एफपीआई होते हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने हमारे शेयर मार्केट में और Debt Market में खूब ढेर सारा पैसा इन्वेस्ट किया है, वो क्या करेंगे, अपने shares अपने बॉन्ड्स को बेचकर अपना पैसा ले जाकर यूएसए में रखेंगे, क्योंकि वहां पर इंटरेस्ट रेट अच्छा मिल रहा है वहां पर उनको, तो उनको वहां पर इंटरेस्ट रेट अच्छा मिल रहा है, रिटर्न अच्छा मिल रहा है और यूएसए का फेडरल रिजर्व दे रहा है, that means कि वो सेफ इन्वेस्टमेंट है। तो लोग क्या चाहेंगे कि यार मेरा इन्वेस्टमेंट सेफ रहे, मैं वहां पे जाकर अपना सेफली और इंटरेस्ट भी अच्छा मिल रहा है तो मैं वहां पर ही जाकर इन्वेस्ट कर देता हूं। तो इंडिया से वो अपने फॉरेन पोर्टफोलियो जितने भी होंगे, अपने shares बेचकर, डेट बेचकर, जितना भी आपने बॉन्ड का पेपर रखा होगा उन्होंने सब कुछ बेचकर अपना पैसा लेंगे और अपने कंट्री भाग जाएंगे। अब उससे यहां पर क्या हुआ, shares उन्होंने बेचे, बॉन्ड्स उन्होंने बेचे, जब बॉन्ड्स उन्होंने बेचे तो बॉन्ड की सप्लाई बढ़ गई और डिमांड उतनी नहीं होगी तो क्या होगा, बॉन्ड के प्राइस कम होंगे, तो बॉन्ड की यील्ड ज्यादा होगी, बॉन्ड यील्ड ज्यादा होगी तो इकोनॉमी में कैसा इंपैक्ट पड़ेगा, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। कैसे, क्राउडिंग आउट होने लगेगा कॉर्पोरेट सेक्टर का।
जुड़ गई चीजें। और कॉर्पोरेट सेक्टर का क्राउडिंग आउट होगा तो कॉर्पोरेट सेक्टर लोन नहीं ले पाएंगे, लोन नहीं ले पाएंगे तो इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट नहीं होगा फर्म्स के द्वारा, इन्वेस्टमेंट नहीं होगा तो जीडीपी फिर से नीचे आने लगेगी। इसलिए एफपीआई जरूरी है इंडिया के लिए, ये भी समझते जाओ। तो आई होप कि आपने यहां तक ये समझा है कि फेडरल रिजर्व का जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है उसका इंपैक्ट इकोनॉमी में कैसा पड़ेगा, निगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो बॉन्ड यील्ड का कॉन्सेप्ट समझा आपने, सेकेंडरी मार्केट का कॉन्सेप्ट है। नहीं समझ में आया होगा कमेंट बॉक्स में कोई भी जमकर क्वेश्चंस पूछना, कोई दिक्कत नहीं है। टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना, वहां पर भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो पूरा Debt Market मैंने आपको समझा दिया, इसमें प्राइमरी मार्केट का खेल, सेकेंडरी मार्केट का खेल भी समझा दिया, और बॉन्ड के इतने टाइप होते हैं, इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड समझाया, जीरो कूपन बॉन्ड समझाया, फिक्स्ड इंटरेस्ट बॉन्ड समझाया, फ्लोटिंग इंटरेस्ट बॉन्ड समझाया। साथ में हमने पूरे डेरिवेटिव समझे कि डेरिवेटिव्स होते क्या हैं, और साथ में फ्यूचर डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, फॉरवर्ड डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, ऑप्शन डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, कॉल ऑप्शन क्या होता है, पुट ऑप्शन क्या होता है, हमने पूरा ही समझ लिया। तो ये पूरा फाइनेंशियल मार्केट में हमने मनी मार्केट और capital market हमने पूरा ही कवर कर लिया है। This is over from the my side. And अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप आराम से पूछ सकते हो। अगर कहीं पर समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को थोड़ा सा रिवर्स में जाकर आप दोबारा देखकर भी समझ सकते हो। जहां पर जरूरत पड़े तो पॉज करके सोचने की कोशिश करना, सोचकर जब उतना समझ में आ जाए तब आगे बढ़ना। ऐसे चलना बहुत जरूरी है। कोई भी सब्जेक्ट को अप्रोच करो, ऐसे नहीं है कि अगर समझ में नहीं आ रहा फिर भी हम पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ऐसा ठीक मेथड नहीं है। आप जितना पढ़ो उसको कंज्यूम करो, डाइजेस्ट करो, समझ में आ गया तब आगे बढ़ो, ठीक है। तो I hope on this note this is all for today. Thank you, नमस्ते, जय हिंद।